नमस्कार स्टूडेंट स्टूडेंट मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं आपकी प्रॉब्लम्स limit और डेरिवेटिव का टॉपिक चल रहा है और एक्सरसाइज हम सॉल्व कर रहे हैं थर्टीन पॉइंट वन। इसके कंसेप्ट को हम एक्सप्लेन कर चुके हैं आपके साथ बहुत अच्छी तरह से और बहुत सारे क्वेश्चन भी सॉल्व कर चुके हैं। यदि आप उनको देखना चाहते हो तो नीचे लिंक हम आप दे रहे हैं, वहाँ पर जाके आप देख सकते हो। लेकिन आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे थर्टीन से आगे क्वेश्चन, ठीक है। अब देखते हैं कि इस वीडियो में हम कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं और कितना कंसेप्ट आपको हम समझा पाते हैं, ठीक है। बहुत अच्छी तरह समझते रहिए और देखिए क्या कर रहे हैं। इसमें क्वेश्चन नंबर थर्टीन है। इसके कंसेप्ट को हमने आपको बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लेन करा था। हमने आपको बताया था कि x as approach to zero है और साइन एक्स अपॉन एक्स की जो वैल्यू आती है वो ऑलवेज कितनी आती है, वन आती है। ये थ्योरम हम आपको बताई थी, ये कैसे आती है वन, हम इस बात को बहुत अच्छी तरह से आपको एक्सप्लेन कर चुके हैं। यदि आप उसको वहाँ पर देखना चाहते हो तो लिंक दे रखे हैं, उस पर जाके आप देख सकते हो कि ये बात कैसे हमने प्रूव करी है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर क्वेश्चन थर्टीन आपका ये है कि थर्टीन क्वेश्चन है, ये ध्यान रखना एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक्स का, और यह है कि एक्स अप्रोच जीरो होने पर sine a x upon b x की limit क्या होगी, ठीक है। देखिए बहुत अच्छी तरह समझ लें कि साइन एक्स अपॉन एक्स, ठीक है ना, कोई वन के इक्वल नहीं होता। ये वन के इक्वल तभी होता है जब एक्स अप्रोच जीरो होता है, तो साइन एक्स अपॉन एक्स क्या होता है, वन होता है। ध्यान रखिए यहाँ पर एक्स अप्रोच जीरो होना जरूरी है। यदि यहाँ पर एक्स अप्रोच टू वन है तो ये वन के बराबर नहीं होगा, यदि यहाँ पर और भी कोई नंबर है तो भी वन के बराबर नहीं होगा। ये जरूरी है कि एक्स अप्रोच जीरो है तो साइन एक्स अपॉन एक्स की वैल्यू कितनी आती है, वन के बराबर आती है। ध्यान रखिए ये जीरो है और उस केस में यहाँ पर जो नंबर है और यहाँ जो नंबर है दोनों इक्वल होने चाहिए, ठीक है। यहाँ पर आपके पास ए एक्स है, आप इसको इस तरह से लिखिए, x approach zero L T sine a x, ठीक है, और इसके नीचे जगह खाली छोड़ दो और इस बी एक्स को आप चाहो तो इधर लिख लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आपको ये देखना है कि ये चीज़ वन कब होगी। ये चीज़ वन तब होगी जब यदि यहाँ पर ए एक्स है तो नीचे भी क्या होना चाहिए, ए एक्स होना चाहिए। तो बहुत अच्छा रहेगा कि आप ऊपर नीचे ए एक्स से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है जी। ध्यान रखें जो नंबर यहाँ पर है वही नंबर ये यहाँ पर होगा और एक्स अप्रोच जीरो होगा, ठीक है, और एक्स के टर्म्स यहाँ पर होंगे तो ये रिजल्ट किसके बराबर आएगा, ये नंबर जो है वन के इक्वल आएगा। तो आप ये कह सकते हो कि ये वन के इक्वल आएगा, ये आपके पास एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, ए अपॉन बी आ जाएगा। तो सॉल्व करने पर आंसर कितना आ गया, ए अपॉन बी आ गया। इसका मतलब है इसकी जो limit निकलेंगे वो क्या आएगी, ए अपॉन बी आएगी। समझ गए होंगे मेरी बात को आप, ठीक है। देखिए उसके बाद है इसी तरह का दूसरा क्वेश्चन फोर्टीन है जो यह आपके पास x approach zero है और आपको दे रखा है sine a x upon sine b x, ठीक है जी। इसको भी हम इस फॉर्मेट में ले जाएंगे तब सॉल्व कर पाएंगे। कैसे ले जाएंगे इसको, इसे लिखेंगे हम x approach to zero limit निकालें, यहाँ लिखें साइन ए एक्स, इसके नीचे खाली जगह छोड़ दें और इस साइन बी एक्स को आप इधर लिख लें। देखो इसे समझाने से पहले एक बात और मैं समझा दूं कि x approach zero sine x upon x की वैल्यू वन आती है, और यदि ये ऐसा लिखा हो ना x approach zero x upon sine x, तो भी इसका रिजल्ट कितना आता है, वन के इक्वल आता है, ठीक है। यदि यहां पर भी जो बी एक्स है और यहां पर भी यदि बी एक्स है तो भी सॉल्व करने पर कितना आएगा, वन आएगा। जो नंबर यहां पर है वो नंबर यदि यहां पर भी है तो रिजल्ट कितना आएगा, ये वन के इक्वल आएगा, ठीक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि x approach to zero होना चाहिए, यहां पर भी जीरो होना चाहिए और यहां पर भी जीरो आ जाना चाहिए यदि पुट करें तो उस नंबर को। तो अब आपको देखेंगे कि ये चीज वन कब आएगी, ये चीज वन आएगी जब यहाँ पर ए एक्स है तो यहाँ पर भी एक्स होना चाहिए, तो ए एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो, ए एक्स यहाँ लगा लीजिए, मैंने क्या किया, ए एक्स से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पर बी एक्स है तो यहाँ पर बी एक्स होना चाहिए, तो यहाँ पर बी एक्स से ऊपर नीचे आपने मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए यदि एक्स अप्रोच टू जीरो है तो ये भी वन होगा, एक्स अप्रोच जीरो होने पर ये भी वन होगा, और एक्स से एक्स से कट जाएगा तो सॉल्व करने पर कितना आंसर आएगा, ये आ जाएगा ए अपन बी, ठीक है ना। तो सॉल्व करेंगे तो आंसर कितना लिखेंगे, ए अपन बी। आप ध्यान रखें एक्स अप्रोच टू इस पर limit अलग लगा दें तो वन आ जाएगा, और एक्स अप्रोच जीरो इस पर limit अलग लगा दें तो भी वन आ जाएगा। ये कैंसिल हो चुका है तो सॉल्व करने पर कितना आएगा, ए अपन बी आएगा, ठीक है। बहुत अच्छी बात। दूसरी बात है इसके साथ क्या क्वेश्चन चल रहा है, ये क्वेश्चन है आपके पास फिफ्टीन। देखिए इस फिफ्टीन क्वेश्चन में क्या हो रहा है, इसमें limit जो है सॉरी अप्रोचल जो वैल्यू है वो पाई दे रखी है। यहाँ पर दे रखा है फिफ्टीन क्वेश्चन में आपको कि x approach to पाई है, ठीक है, sine pi minus x upon यहाँ पर pi bracket pi minus x है, ठीक। देखिए मैं एक बात बहुत अच्छी तरह आपको बता दूं, x approach to zero होगा, sine x upon x one की वैल्यू आएगी। इस क्वेश्चन को आप इस फॉर्मेट में लीजिए, ठीक, कैसे ले जाएंगे आप, यहां पर ऐसा कर लीजिए कि पाई माइनस एक्स को कुछ मान लीजिए, मान लेता हूं वो चीज टी है, ठीक है। जब पाई माइनस एक्स बराबर टी माना तो आपने माइनस एक्स बराबर कितना हो जाएगा, टी माइनस पाई हो जाएगा, आप ये कह सकते हो। माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो आप ये कह सकते हो कि x जो है आपके पास माइनस टी प्लस पाई हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत अच्छा तरीका बता रहा हूं। अब इस x की जगह पर आप माइनस टी प्लस पाई रख दें तो क्या क्वेश्चन हो जाएगा, ये ये हो जाएगा minus t plus pi approach to pi limit निकालें, यहाँ पर एल टी लगा दें, limit निकालें आप, ठीक है। और देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, साइन टी हो जाएगा, क्योंकि आपने पाई माइनस एक्स को क्या माना है, टी माना है। नीचे आपके पास ये पाई रहेगा एज it, और इसको आपने टी मान लिया तो टी हो जाएगा, इतना आ गया। अब देखिए इस पाई से पाई को उधर ले जाए तो कैंसिल हो जाएगा, तो ये टी अप्रोच टू जीरो हो जाएगा, minus t approach to zero, minus t approach to zero का मतलब है टी अप्रोच टू जीरो। यदि आप माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो भी क्या हो जाएगा, ये टी अप्रोच टू जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो आप इसे लिख सकते हो टी अप्रोच टू जीरो और ये हो जाएगा साइन टी अपॉन टी और वन अपॉन पाई को उधर लिख दीजिए, अलग लिख दीजिए, ऐसा आ गया। आप जानते हो कि टी अप्रोच जीरो है तो साइन टी अपॉन टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। आप इसे one into one upon pi solve करेंगे तो कितना होगा, one upon pi, this your answer. बात समझ आई? हमने क्या है कि जब तक एक्स अप्रोच जीरो, यहाँ पर जीरो नहीं लाएंगे, ठीक है, तब तक ट्रिग्नोमेट्रिक limit को सॉल्व करना पॉसिबल नहीं होगा, ठीक है। हमने क्या किया यहाँ पर कि पाई माइनस एक्स को क्या मान लिया हमने, पाई माइनस एक्स को टी मान लिया। या आप यहाँ ये भी कह सकते हो कि पुट एक्स बराबर पाई प्लस एच, ठीक है, या पाई माइनस एच। चाहे तो आप x की जगह पर, इस x की जगह पर क्या पुट कर लो, पाई माइनस एच या पाई प्लस एच पुट कर लो, तो भी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है ना, जैसी भी आपकी इच्छा हो। चाहे तो आप इस तरह से पुट कर लेना, चाहे आप इस तरह से मान लेना, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या करा है, अगला क्वेश्चन सॉल्व करने से आपको दे रखा है x approach zero, sixteen question है ये, ये है x approach to zero, limit find out करें और यहाँ है cos x upon pi minus x, ठीक है। देखिए हमने आपको बताया था कि x approach to zero है, x approach to zero है तो cos x का जो रिजल्ट है वो वन के बराबर आता है, क्योंकि यहां पर ध्यान रखिए नीचे x नहीं है इसमें, x approach to zero है तो cos x की जो limit निकल के आती है वन के बराबर निकल के आती है, लेकिन x approach zero upon cos x upon x है तो ये not define format आ जाती है, ठीक है ना। तो इसका कोई रिजल्ट वन के बराबर नहीं ध्यान रखना, ये वन के इक्वल नहीं है, है ना। यदि हमारे पास x approach zero है cos x upon pi minus x है, यदि हमें इसमें जीरो सीधे पुट कर दें तो not define format नहीं आ रही है, ठीक है ना। तो क्या आंसर आ जाएगा, ये देखिए x approach to zero है और यहाँ पर cos x upon pi minus x है, इसमें सीधा जीरो पुट कर दीजिए तो ऊपर आ जाएगा cos zero, नीचे आ जाएगा पाई माइनस जीरो, और cos zero होता है one, one upon pi answer आ जाएगा।
ठीक है। तो इस पूरे की जो limit निकल के आएगी कितनी निकल के आएगी, वन अपॉन पाई निकल के आएगी, ठीक है। चलिए इसे आगे क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, एक बार इनको कॉपी कर लीजिए क्योंकि इस पर जगह नहीं है बहुत। आज बाईस तक के क्वेश्चन इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे आपके साथ, ठीक है। अभी आपके पास पाँच छः क्वेश्चन और हैं, उनको भी सॉल्व करेंगे, एक बार कॉपी कर लीजिए आप। ये सेवनटीन जो क्वेश्चन है देखिए क्या दे रखा है, ये सेवनटीन क्वेश्चन में आपको दे रखा है कि x approach zero L T limit बताएं cos two x minus one upon cos x minus one. ध्यान रखिए हमारे पास क्या फॉर्मूला है, ये हमारे पास जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट ये है कि यदि x approach to zero है तो साइन एक्स अपॉन एक्स की जो वैल्यू है वन के बराबर आएगी, ठीक है ना। हम इस क्वेश्चन को उसी फॉर्मूले ले जाने की कोशिश करेंगे। देखिए कैसे ले जाएंगे, एक्स अप्रोच टू जीरो है, कॉस टू एक्स का हमारे पास एक फॉर्मूला था, क्या फॉर्मूला था, one minus two sine square x, one minus two sine square x, ठीक है, ये था ना, और ये माइनस वन रहेगा अपॉन एक कॉस एक्स का फॉर्मूला था वन माइनस का two sine square x by two. ध्यान रखिए कॉस एक्स का फॉर्मूला था वन माइनस का two sine square x by two. यदि यहाँ पर टू एक्स था तो यहाँ पर एक्स था, और यदि यहाँ पर एक्स है तो एक्स बाई टू आएगा और यहाँ पर माइनस वन आएगा, ठीक। ये कैंसिल हो जाएगा, इससे ये भी कैंसिल हो जाएगा, टू से टू भी कैंसिल हो जाएगा और माइनस भी कैंसिल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा x approach zero sine square x upon sine square x upon two, ठीक है। इसको सॉल्व करने पे इतना आ गया। अब इसको थोड़ा सा ऐसे लिखिए, x approach zero L T sine square x, इसके नीचे खाली जगह छोड़ दीजिए और इसको यहां पर लगा दीजिए, इसे लिखिए sine square x upon two, ठीक है। अब मैं एक बात बता दूं, यदि x approach to zero है limit, यहां साइन एक्स अपॉन एक्स है तो रिजल्ट कितना आता है, वन आता है। यदि यहां पर पावर एन हो ना, ठीक है ना, sine to power n x हो, तो नीचे एक्स की पावर एन होने पर क्या आता है, ये वन आता है। समझ रहे बात। यहां पर यदि आपके पास क्या है, एक्स है और यहां पर स्क्वायर है, ये वन कब होगा, ये वन तब होगा जब इसका स्क्वायर नीचे हो, यहां जो नंबर है उसका स्क्वायर नीचे हो, ठीक है ना। तो इसका स्क्वायर क्या होगा, एक्स स्क्वायर, तो हम एक्स स्क्वायर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, बस में आ गई। तो ये क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। दूसरी बात है, एक्स अप्रोच जीरो है, ये वन कब होगा, ये वन तब होगा कि जब इसका स्क्वायर ऊपर हो, और इसका स्क्वायर क्या होगा, इसका स्क्वायर होगा एक्स स्क्वायर अपॉन फोर। तो आप यहां लिखिए एक्स स्क्वायर अपॉन फोर यहां पर आएगा और एक्स स्क्वायर अपॉन फोर यहां पर आएगा, हमने ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया।
यहाँ पर एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया था तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दिया, ठीक। ये रिजल्ट बना जाएगा एक्स अप्रोच जीरो पर ये वन हो जाएगा, एक्स अप्रोच जीरो पर ये वन हो जाएगा, आप सीधा लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और देखो एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा और ये फोर ऊपर चला जाएगा तो फोर आ जाएगा। सॉल्व करने पर आंसर कितना आएगा, फोर आएगा, ठीक है। तो इस फंक्शन की लिमिट निकल के आएगी, कितनी निकल के आएगी, फोर निकल के आएगी। मेरी बात आपको समझ आ रही है? मैंने क्या करा है, मैंने इस कॉस टू एक्स को लिखा है वन माइनस का टू साइन स्क्वायर एक्स, और इस कॉस एक्स को लिखा है one minus two sine square x upon two. ये फॉर्मूला आपको भी याद होंगे, है ना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि यदि यहाँ पर पावर एन है तो नीचे इसकी पावर भी एन होनी चाहिए, तब ये वन होता है। ऐसा नहीं है कि ऊपर तो एन पावर हो नीचे एक्स हो और ये वन हो जाए तो वन नहीं होगा, ये ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। ये बात एज it ten में एप्लीकेबल होगी। इसके बाद क्वेश्चन है आपका एटीन। एटीन क्वेश्चन में ये कह रहा है कि x approach to zero है, ठीक है, और यहां पर a x plus b sorry a x plus x cos x upon b sine x है, ठीक है। तब आपको limit बतानी है। देखिए इसमें हम सीधी अप्रोचल वैल्यू को पुट करें, यदि इसमें जीरो सीधा पुट कर दें तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा, ये जीरो आ जाएगा, ये तो वन हो जाएगा, तो पूरा सॉल्व करने में जीरो आ जाएगा और नीचे भी जीरो आ जाएगा, तो ये जीरो पॉइंट जीरो फॉर्मेट आ रही है, ठीक है ना। जब जीरो पॉइंट जीरो फॉर्मेट आ रही है तो हम क्वेश्चन को या तो इस फॉर्मेट में ले जाना होगा, ठीक है, या टेन के फॉर्मेट में ले जाना होगा, तभी उसकी limit सॉल्व कर पाएंगे हम। हम इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं कि x approach to zero, इसको इसके नीचे लगा दो, यहाँ लगा दो a x upon b sine x, ठीक है, ऐसे लगा दिया, और प्लस इसको इसके नीचे लगा दो तो क्या हो जाएगा जी, x cos x upon b sine x, इतना आ गया, ठीक है। अब देखो इसको आप ऐसे ही लिख सकते हो ना, x approach zero L T limit निकालें, a x b sine x plus इस कॉस को इसके नीचे ले आएंगे, इस कॉस को इसके नीचे ले आएंगे, यहां पर लिख सकते हैं ना, तो क्या हो जाएगा साइन अपॉन कॉस, कॉस यहां पर आ जाएगा, ये वाला कॉस यहां पर आएगा तो क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। आप इसे लिख सकते हो x upon b tan x. समझ गए होंगे क्या करा है, इस कॉस को आप इधर लगा सकते हो यहाँ पर, ठीक है, या आप ये कह सकते हो कि कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कॉट होता है, और कॉट का रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या हो जाएगा, नीचे टेन आ जाएगा, आप ऐसे भी कह सकते हो, राइट। अब आप इसको अलग अलग limit लगाएंगे तो ये हो जाएगा x approach zero a x upon b sine x पर limit अलग लगा सकते हो, और plus x approach zero X upon b tan x पर limit अलग लगा सकते, सॉरी अप्रोच वैल्यू अलग लगा सकते हो। तो इसकी लिमिट क्या आएगी, यहाँ पर क्या है कि x upon sine x, x upon sine x ये वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। एक्स अप्रोच टू जीरो होने पर एक्स अपॉन साइन एक्स क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। ठीक है, तो क्या बचेगा यहाँ पर, ए अपॉन बी बचेगा, plus x approach to zero होने पर, ठीक है, एक्स अप्रोच जीरो होने पर ये चीज क्या हो जाएगी, ये चीज वन हो जाएगी, तो ऊपर क्या हो जाएगा, नीचे बी बच जाएगा और यहाँ पर क्या बचेगा, वन आएगा। ठीक है, तो सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा a upon a plus one upon b. ध्यान रखिएगा मैंने क्या करा है, इसको इसके नीचे लगाया है, तो यहाँ a upon b x upon sine x आ गया। ध्यान रखिए एक्स अपॉन साइन ये चीज वन हो जाएगी, ठीक है, सीधा वन हो गया, तो क्या बचा, ए अपॉन बी बचा। इसको मैंने इसके नीचे लगा दिया गया है, तो क्या रहेगा, यहाँ पर ये नंबर आएगा। हम जानते हैं कॉस अपॉन साइन क्या होता है, टेन होता है, उस टेन को नीचे ला, सॉरी कॉट होता है, और कॉट को नीचे लाएंगे तो क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। हम जानते हैं कि x upon b tan x की वैल्यू जो आएगी वो वन के बराबर आएगी। ये ध्यान रखें कि x approach zero होने पर x upon tan x की जो limit निकल के आती है वो वन के बराबर आती है। ठीक है, आप यह भी कह सकते हो कि x approach zero पर tan x upon x की वैल्यू निकल के आती है, वो limit जो निकल के आती है वन के बराबर आती है। मेरी बात समझ रहे हैं ना आप? ठीक है, एक बार कॉपी करें, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा a plus one upon b. ठीक है, एक बार कॉपी करें फिर आगे सॉल्व करते हैं इसको। इसका जो नाइनटीन क्वेश्चन है स्टूडेंट क्या कह रहा है, बड़ा इजी क्वेश्चन है। देखिए वो कह रहा है कि x अप्रोच जीरो है तो बताइए x sec x की limit क्या होगी। ठीक है ना, देखिए sec का उल्टा क्या होता है, cos होता है ना, आप चाहो तो इसी में लिख लीजिए x approach zero x upon cos x. ठीक है, अप्रोच वैल्यू सीधे पुट कर दीजिए तो not define format नहीं आ रही है, ऊपर तो आ रहा है जीरो, ठीक है, और नीचे cos zero value डालेंगे तो वन, तो सॉल्व करने पर आंसर कितना आ गया, जीरो आ गया। और चाहो तो आप सीधा यहां पर पुट कर दो भाई, sec zero की वैल्यू वन आती है, वन इंटू जीरो सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो आ जाएगा, है ना। जब not define format आती है, जीरो पॉइंट जीरो फॉर्मेट आते हैं तब हम कुछ करते हैं। जब जीरो पॉइंट जीरो फॉर्मेट नहीं आ रही है तो सीधी अप्रोचेबल वैल्यू पुट करने पर जो आंसर आता है वही क्या होती है, limit होती है। आ, इसके बाद है क्वेश्चन आपके पास ट्वेंटी, ये कह रहा है कि x approach zero है तो sine a x plus b x upon a x plus sine b x, इसकी limit बताएं। ठीक है, देखिए इस क्वेश्चन को भी हम क्या करेंगे, sine x upon x format में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। और सबसे अच्छा तरीका क्या रहेगा कि डिवाइड, Divide by x in numerator and denominator. ठीक है जी, जब आप यहां से x से डिवाइड कर दो, इधर x से डिवाइड कर दो, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x approach zero. जब आप इसको x से डिवाइड करो तो क्या हो जाएगा, sine a x upon x plus b है ना, अपॉन, यहां x से डिवाइड करेंगे तो a plus sine b x upon x ये आ जाएगा। अब आप समझ रहे होंगे कि ये चीज वन कब होगी, ये वन कब होगा, जब यदि यहाँ पर ए एक्स है तो हमें यहाँ पर भी ए एक्स चाहिए, तो x तो पहले से है, तो यहाँ पर ऊपर नीचे मैं a से मल्टीप्लाई कर दूँ, तो a का मल्टीप्लाई मैंने ऊपर नीचे कर दिया, ठीक है ना, तो ये चीज वन हो जाएगी पूरी। x approach to zero होने पर ये रिजल्ट कितना देगा, वन आएगा। यहाँ तो x का टर्म्स नहीं है तो यहाँ पर b बचेगा और यहाँ पर क्या बच जाएगा, a बच जाएगा। अब x approach zero होने पर ये चीज वन कब होगी, जब यहाँ पर बी एक्स है, यहाँ पर बी एक्स है, तो यहाँ बी एक्स चाहिए, तो x तो है तो b से मैं ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूं, ठीक है। अब जरा देखें कि ये पूरा वन हो जाएगा तो क्या आंसर आएगा, a into one plus b upon a plus one into b. Solve करेंगे तो a plus b upon a plus b, answer कितना आ गया, वन। ठीक है, बहुत इजी तरीका था। मैंने क्या कर दिया था, ऊपर से x से डिवाइड कर दिया, नीचे भी x से डिवाइड करने पर ये फॉर्मेट क्रिएट हुई। लेकिन हमने ये देखा कि यहाँ पर x है, ये वन कब होगा, जब यहाँ पर a और आ जाए, तो हमने ऊपर नीचे a से मल्टीप्लाई कर दिया। उसी तरह से हमने यहाँ पर b से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये दोनों बराबर हो गए। जब तक ये दोनों बराबर नहीं होंगे तब तक ये चीज़ वन के बराबर नहीं होगी। ठीक है, चलिए इसके बाद है आपका question twenty one. Twenty one question है आपके पास, ये है x approach to zero और cosec x minus cot x. Cosec की वैल्यू जो है जीरो की वो इनफाइनाइट है, ठीक है, और कॉट जीरो की वैल्यू भी इनफाइनाइट है। ये not defined format आ रही है, इनफाइनाइट माइनस इनफाइनाइट फॉर्मेट। अभी तक जितने भी आपने क्वेश्चन सॉल्व करे उस समय not defined format कैसे आ रही थी, जीरो पॉइंट जीरो। ध्यान रखिए इनफाइनाइट माइनस इनफाइनाइट भी एक not defined format है, ठीक। इस तरह के क्वेश्चन कैसे सॉल्व करे जाएंगे, इनको भी हम क्या करेंगे, sine x upon x format लाने की कोशिश करेंगे और कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। देखिए इसे लिख सकते हैं हम x अप्रोच जीरो, ये कोसेक है, इसे लिखिए वन अपॉन साइन एक्स, और इसे क्या लिखेंगे आप, cos x upon sine x.
ऐसा लिख सकते हैं ना, ठीक है। और इसे लिखेंगे x approach zero, आप यहाँ नीचे साइन एक्स लिख रहे हैं और ऊपर हो जाएगा वन माइनस कॉस एक्स, ठीक है। और आपको पता है कि कॉस एक्स का एक फॉर्मूला होता है, क्या होता है, ये होता है आपके पास कॉस एक्स का फॉर्मूला वन माइनस का two sine square x by two, cos x का फॉर्मूला, या वन माइनस कॉस एक्स का सीधा फॉर्मूला याद रख लीजिए, ये होता है two sine square x by two, ठीक है। वन से वन कैंसिल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस का हो जाएगा two sine square x by two. One minus cos x का सीधा formula two sine square x by two, ठीक है। और इस साइन एक्स की जगह पर आप लिख लीजिए two sine x by two और कॉस एक्स बाई टू, ठीक है जी। तो वन से वन कैंसिल हो जाएगा, यहाँ प्लस का हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ साइन एक्स बाई टू है और यहाँ पर स्क्वायर है, तो क्या बचेगा, ये बचेगा x approach zero L T sine x by two upon cos x by two, ठीक है। कोई परेशानी? देखिए इससे साइन एक्स बाई टू से sine square x by two cancel, sine x by two time cancel हो जाएगा, ठीक है। टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वन से वन कैंसिल हो चुका है, तो आपके पास क्या आएगा, टेन एक्स बाई टू आ गया। तो आप लिख लें कि एक्स अप्रोच जीरो कितना आ गया, टेन एक्स बाई टू, ठीक है। अब सीधी अप्रोच वैल्यू पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, टेन जीरो हो जाएगा, और टेन जीरो तो डिफाइन वैल्यू आती है, कितना आंसर आता है, जीरो। तो इसकी जो limit सॉल्व करने पर कितनी आएगी, जीरो आएगी, ठीक है। हमने क्या करा, हमने ध्यान रखें इस कोसेक एक्स को वन अपॉन साइन लिखा, कॉट को कॉस अपॉन साइन लिखा, ठीक है। एल सी एम ले लिया, वन माइनस कॉस एक्स ये फॉर्म लगा दिया, और साइन एक्स ये पर two sine x by two cos x by two लगा दिया, ठीक है। उसके बाद इसे सॉल्व कर दिया है और बहुत ईजी तरह से सॉल्व हो गया है, ठीक है। इसके बाद है आपके पास ट्वेंटी टू क्वेश्चन है, ठीक है, इसको भी सॉल्व कर देते हैं। देखिए आपके पास है x approach to pi by two, ठीक है, और यहां पर कितना है tan two x upon x minus pi by two, ठीक। आप इस x की जगह पर यहां पर limit आपको जीरो लाना, सॉरी अप्रोचेबल वैल्यू जीरो लाना जरूरी है। जब तक x approach zero नहीं होगा तब तक ये टेन पर limit सॉल्व नहीं कर पाएंगे, हमारे पास कोई फॉर्मूला नहीं है। हम ये जानते हैं कि x approach to zero है तो टेन एक्स अपॉन एक्स क्या होता है, वन होता है। x approach zero है तो sine x upon x one होता है, लेकिन यहाँ तो x approach to pi by two है, तो क्या करें, ऐसा कर लीजिए, इसमें पुट करिए, पुट करिए x बराबर pi by two plus h, ठीक है। अब चाहें तो pi by two minus h put कर लेंगे। जब pi by two plus h cut के पुट करके आंसर निकालेंगे तो कौन सी limit आएगी, राइट हैंड limit आ जाएगी, और माइनस करके निकालेंगे तो लेफ्ट limit आ जाएगी। ये बात भी मैंने आपको बताई है कि लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit क्या होती है, इस पर भी मैं आपको पूरा लेक्चर डिलीवर कर चुका हूँ, आप उनको जाके देख सकते हो वीडियो को कि उस limit दो तरह की होती है, लेफ्ट हैंड limit और राइट हैंड limit, ठीक है। अब आप यहाँ पर पुट करें x pi by two plus h, तो क्या हो जाएगा, ये pi by two plus h approach to pi by two ये रहेगा tan two pi by two plus h, मैं इस x की जगह पर क्या रख रहा हूं, pi by two plus h, ठीक है जी। और नीचे क्या रहेगा, pi by two plus h minus pi by two. जहां पर भी x है वहां पर मैंने क्या रख दिया, pi by two plus h. यहां पर x है, मैंने क्या रखा, pi by two plus h यहां रख दिया, ये pi by two as it रहेगा। तो देखो इस पाई बाई टू से पाई बाई टू कैंसिल हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा h approach to zero, ठीक है। देखो इस टू का अंदर मल्टीप्लाई करो तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा tan pi plus two h upon, ये पाई बाई टू से कैंसिल हो जाएगा, नीचे क्या बचेगा, h बचेगा, ठीक है। आप जानते हो कि tan one eighty plus theta, tan pi plus theta क्या होता है, टेन थीटा होता है। तो आप इसे लिख सकते हो h approach to zero tan two h upon h, ठीक है, इतना आ गया। अब ये वन कब होगा, ये वन तब होगा यदि यहां पर टू एच है तो नीचे भी क्या होना चाहिए, टू एच होना चाहिए। तो टू से ऊपर नीचे क्या कर दो आप, मल्टीप्लाई कर दो, तो ये नंबर आपके पास कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। वन इंटू टू सॉल्व करने पर आंसर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। मैं समझता हूँ मेरी बात आपको बहुत अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। और इस वीडियो में हमने क्वेश्चन सॉल्व कर लिए कितने, बाईस तक। अगले वीडियो में सॉल्व करेंगे आगे क्वेश्चन, लेकिन हमें अच्छा लगेगा यदि आप ये वीडियो अपने फ्रेंड को जरूर शेयर करें और लाइक डिसलाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें। जब तक आप लाइक डिसलाइक नहीं करते हो, कमेंट्स नहीं करते हो, तो रियल हमें भी थोड़ा कॉन्फिडेंस क्रिएट नहीं होता कि हम आपको जो कुछ बता रहे हैं वो सही बता रहे हैं या गलत बता रहे हैं, आपकी समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है, ठीक है। ये जरूरी है कि आप जरूर करें लाइक डिसलाइक, जो भी आपको अच्छा लगता है उसे करें और कमेंट्स करना बिल्कुल मत भूलिए, ठीक है। बताइए आपको हमारी बातें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। अपना ख्याल रखिए और टेंशन फ्री होकर काम करिए। ध्यान रखें इलेवंथ क्लास है लेकिन रेस्ट नहीं लेनी है। अधिकतर स्टूडेंट्स इलेवंथ क्लास को रेस्ट में ले जाते हैं, लेकिन अब आपके एग्जाम आने वाले हैं और ये जो टॉपिक चल रहा है ये टॉपिक ट्वेल्थ क्लास के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरा कैलकुलस limit पर डिपेंड है, वहाँ पर एक कंटिन्यूअस फंक्शन बहुत कुछ आता है जो limit पर डिपेंड होता है, ठीक है। इसलिए इस टॉपिक को बहुत ईमानदारी से करने की कोशिश करें और यदि कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अपना ख्याल रखिए। Thank you very much, thank you.